तापमिति में आपने दो शब्द बार बार सुने होंगे, एक विशिष्ट ऊष्मा और एक गुप्त ऊष्मा, है ना। तो दोनों में काफ़ी कन्फ्यूज़न रहता है कि कौन सा क्या होता है, किसका उपयोग कहाँ पे करना है। तो उन दोनों की बात अपन अभी करेंगे तो आपका सारा कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा। शांति से दो मिनट देखेंगे, आपको सब क्लियर हो जाएगा। ओके, फिर इससे रिलेटेड जो भी प्रश्न को न्यूमेरिकल बनते हैं वो हम आगे भविष्य में देखेंगे ताकि आपको क्लियर रहे सब कुछ एकदम, है ना। तो शुरू करें। विशिष्ट ऊष्मा क्या होती है? तो विशिष्ट ऊष्मा होती है पदार्थ की ऊष्माधारिता में उसके द्रव्यमान का भाग देने पर विशिष्ट ऊष्मा प्राप्त होती है। अब यहाँ पे विशिष्ट ऊष्मा को हम एस से भी दर्शाते हैं और सी से भी दर्शाते हैं। तो आपको जहाँ पे भी बुक में जहाँ जो मिले वो आपको यूज़ करना है, यहाँ पे या तो सी या फिर एस। फॉर्मूला क्या कहता है इसका? ऊष्माधारिता बटे द्रव्यमान। तो विशिष्ट ऊष्मा होती है आपकी ऊष्माधारिता बटे द्रव्यमान। द्रव्यमान को हम एम से दर्शाया है और ऊष्माधारिता होती है ऊष्मा में परिवर्तन यानी कि del Q upon del T यानी कि ताप में परिवर्तन। तो ऊष्माधारिता होती है आपकी ऊष्मा में परिवर्तन बटा ताप में परिवर्तन, और इसी में हम अगर एम यानी कि द्रव्यमान का भी भाग दे दें तो आपको विशिष्ट ऊष्मा प्राप्त होती है। पानी की विशिष्ट ऊष्मा चार हज़ार एक सौ छियासी जूल प्रति किलोग्राम इंटू केल्विन यानी कि सबसे अधिक होती है। तो आप यहाँ पे इसका मात्रा कैसे निकालोगे? तो सीधी सी बात है, क्यू क्या है? ऊष्मा, भले परिवर्तन है, है तो ऊष्मा ही, तो ऊष्मा का मात्रक हम जनरली क्या लेते हैं? जूल। तो ले लिया जूल बटा द्रव्यमान, इसका मात्रक किलोग्राम, और ताप यानी कि इसका मात्रक क्या हो जाएगा भाई साहब? केल्विन। ठीक है, तो आपका विशिष्ट ऊष्मा का मात्रक बन जाता है जूल बटा किलोग्राम इंटू केल्विन। तो पानी के लिए विशिष्ट ऊष्मा डायरेक्टली भी पूछी जाती है और आप क्वेश्चन करेंगे तो वहाँ पे भी आपको काम में लेनी पड़ेगी, तो आप ध्यान रखें चार हज़ार एक सौ छियासी जूल प्रति किलोग्राम इंटू केल्विन। एक मोल पदार्थ के ताप को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को मोलर विशिष्ट ऊष्मा भी कहते हैं। तो विशिष्ट ऊष्मा में आपको मोलर विशिष्ट ऊष्मा भी पूछा जा सकता है। तो मोलर विशिष्ट ऊष्मा पूछे तो आपको किस चीज़ के लिए लेना है? एक मोल पदार्थ के लिए ताप कितना बढ़ाना है? एक डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो एक मोल पदार्थ के ताप को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा क्या होगी? मोलर विशिष्ट ऊष्मा सी कहलाएगी या एस कहलाएगी। आप जनरली जहाँ पे भी आपको जो दे रखा हो दोनों सही है, कोई गलत नहीं होगा, है ना। तो जहाँ पे भी आप जो यूज़ में ले सकते हैं लेने। अब यहाँ पे आपको ये कुछ पदार्थों के मैंने दे रखे हैं, तो आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें तो आपको काम आएगा। कहीं पे भी अभी क्वेश्चन में दे रखते हैं तो अच्छी बात है, कभी क्वेश्चन में नहीं दिया होता है तो आपको कुछ बेसिक बेसिक से है जो आपको याद होने चाहिए, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें या पॉज करके उतार लें। आगे बढ़ें। देखो साहब, इसी में हम फिर एक बात करते हैं जो इनका एक बहुत अच्छा रिलेशन आता है। वो रिलेशन क्या कहता है, स्थिर दाब पर गैस की विशिष्ट ऊष्मा को हमने Cp बोल दिया है ना, जैसे हम इस विशिष्ट ऊष्मा को C से तो दर्शा ही रहते, लेकिन अगर दाब स्थिर है, प्रेशर कांस्टेंट है, तो हमने इसके नीचे लिख दिया Cp, और अगर आयतन स्थिर है तो हमने इसके नीचे लिख दिया CV। Okay, तो स्थिर दाब पर गैस की विशिष्ट ऊष्मा Cp, स्थिर आयतन पर गैस की विशिष्ट ऊष्मा CV, तो इन दोनों के मध्य इस जो संबंध होता है उसको हम मेयर संबंध कहते हैं। तो क्या कहता है मेयर संबंध, एक मोल गैस के लिए Cp तथा Cv का अंतर गैस नियतांक R के समान होता है। तो गैस की बात हम काफ़ी कर चुके हैं, तो आपने देख रखा है, गैस की बात हम देख चुके हैं। इसमें हमने बहुत से देखा था गैस स्थिरांक क्या है, आदर्श समीकरण, सभी के ऊपर हमने क्वेश्चन किए, तो आपने नहीं देखा हो तो देख सकते हैं। तो Cp minus C V बराबर आर आपका रिलेशन आता है। ये रिलेशन बहुत काम आने वाला है, तो ये ध्यान रखें सब। आर आपको सभी को पता है वैसे गैस स्थिरांक क्या होता है, इसका मान होता है आठ पॉइंट तीन एक चार जूल बटा मोल इंटू केल्विन, ठीक है। इसी के अंदर हम एक चीज़ और यूज़ करते हैं कि ये तो इनके अंतर को हम किसके बराबर लेते हैं, गैस स्थिरांक आर के बराबर। एक इसी में इनके अनुपात की अगर बात करते हैं C P upon C V, अगर इनका अनुपात की बात होता है, अनुपात यानी कि बटे में लिखना ही होता है, है ना, तो C P upon C V यानी कि इनके अनुपात की बात करें तो इसको हम गामा से प्रदर्शित करते हैं। ये क्वेश्चन करेंगे तब आपको चीज़ें और भी क्लियर हो जाएंगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। ओके साहब, आगे बढ़ें। देखो क्वेश्चन करने के लिए क्या होता है, जैसे क्वेश्चन में एक छोटा सा टॉपिक पड़ा और उसका मैं क्वेश्चन अगर बताने जाऊंगा तो नहीं संभव हो पाएगा, क्योंकि उस क्वेश्चन में कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको पहले और समझनी ज़रूरी होती है, है ना। तो कई सी ऐसे शब्द हैं, कई ऐसी परिभाषाएं हैं, कई ऐसे तथ्य हैं जो आपको समझने ज़रूरी हैं, तो पहले हम उनको देख लेते हैं, फिर इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन और numericals देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, है ना। अवस्था परिवर्तन में अब बात करने वाले हैं अपन विशिष्ट ऊष्मा की बात हो गई, अब बात करने वाले हैं गुप्त ऊष्मा। तो अवस्था परिवर्तन में जीरो डिग्री सेल्सियस की बर्फ़ जीरो डिग्री सेल्सियस के जल में पिघलती है और 100 डिग्री सेल्सियस का जल 100 डिग्री सेल्सियस की भाप में बदलता है। कहने का मतलब क्या होता है, अगर आप थर्मामीटर लेते हैं और अपने ठोस बर्फ़ का टेम्परेचर मापा यहाँ पे, है ना, और आपको वो मिल गया जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक साहब। फिर वही बर्फ़ पिघली, उसका पानी लिया आपने, ये पानी फॉर्म में बदल गया, लिक्विड फॉर्म में बदल गया, ठोस से गैस में हो गया लिक्विड में। तो अब आपने इसका टेम्परेचर नापा तो ये भी आपको मिला जीरो डिग्री सेल्सियस। तो आपने सोचा यार ये क्या है, बर्फ़ का भी जीरो डिग्री सेल्सियस, पानी का भी जीरो डिग्री सेल्सियस, जबकि अगर ताप बढ़ा होगा तभी तो वो बर्फ़ से धीरे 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 पानी में बदला, तो यहाँ पे टेम्परेचर चेंज क्यों नहीं हुआ, क्या हुआ? तो यहाँ पे बात यह आती है कि यहाँ पे आपको क्लियर लिखा हुआ देख रखा है कि जैसे ठोस से द्रव में बदला, इसका मतलब आपने उसको ऊष्मा दी होगी, है ना, उसने ऊष्मा ली होगी तभी तो उसमें धीरे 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 वो बर्फ़ से पानी में बदला, है ना। तो इसका मतलब टेम्परेचर में तो चेंज ना हो, यानी कि तापमान में परिवर्तन ना हो, जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान था वही पानी बदल गया तो भी जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान है, लेकिन अवस्था परिवर्तन हो गया, ठोस से द्रव में चेंज हो गया, तो वो जो ऊष्मा उसने ली और जो ठोस से द्रव में वो बदल गया, लेकिन वो ऊष्मा आपको दिखी नहीं नहीं, टेम्परेचर देखोगे तो वही लगेगा, सेम रहेगा, जीरो डिग्री सेल्सियस ही रहेगा। तो वो जो गैप है बीच का ऊष्मा का, वो आपका क्या कहलाएगी, सीक्रेट, एकदम गुप्त, नाम ही इसलिए उसका ऐसा है गुप्त ऊष्मा, है ना, कि आपको दिखेगी नहीं, पता नहीं चलेगा, टेम्परेचर चेंज नहीं दिखेगा, लेकिन वह यूज़ में आई है, है ना। तो उसका हमने क्या बोला, उसको गुप्त ऊष्मा। ऐसे ही हम इसमें बात कर सकते हैं द्रव से लेके वाष्प में। यहाँ पे भी आप देखोगे कि 100 डिग्री सेल्सियस पे आपका पानी उबल रहा है, है ना, तो लिक्विड फॉर्म में भी उसका ताप कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस, और वो अगर भाप में बदल गई और उसका हम टेम्परेचर मापते हैं तो वो भी कितना आ रहा है, 100 डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब ताप में तो परिवर्तन नहीं हुआ, लेकिन उसको ऊष्मा दी है, तो वो ऊष्मा कहाँ गई, तो वो अवस्था परिवर्तन करने में गई है। समझ में आया? तो इसी को हम क्या कह रहे हैं, गुप्त ऊष्मा। तो यहाँ पे देखो गुप्त ऊष्मा क्या है, एम द्रव्यमान के पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के लिए, यानी कि फॉर्म चेंज हुआ ठोस से लिक्विड और फिर लिक्विड से गैस, है ना, तो अवस्था परिवर्तन के लिए इसका तापमान नियत रहता है। तो आवश्यक ऊष्मा, जो ऊष्मा मिली वो उसका वैल्यू कैसे निकालेंगे हम, तो उसका फॉर्मूला बनता है आपका आवश्यक ऊष्मा Q बराबर M into L, जहाँ पे जो L है वो आपकी क्या कहलाएगी, गुप्त ऊष्मा या विशिष्ट गुप्त ऊष्मा भी कह सकते हैं, है ना। तो गुप्त ऊष्मा को परिवर्तन की ऊष्मा भी कहा जाता है, नाम अनेक काम एक, है ना। गुप्त ऊष्मा की इकाई कैसे निकालोगे साहब, तो L का फॉर्मूला निकालो तो L बराबर क्या आ जाएगा, Q upon M, है ना। तो Q की मात्रक वही जूल और M का किलोग्राम, है ना, तो जूल अपॉन किलोग्राम। क्लियर। इसी के अंदर दो चीज़ें और हम पढ़ते हैं, एक पढ़ते हैं गलन की गुप्त ऊष्मा और एक पढ़ते हैं क्वथन की गुप्त ऊष्मा। तो ये क्या होता है, इसी के अंदर हम बात करेंगे कि गलन की गुप्त ऊष्मा क्या है। तो किसी इकाई द्रव्यमान के लिए ठोस पदार्थ को ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक ऊष्मा जिसमें क्या होगा, ताप आपका नियत रहेगा, है ना, जबकि तापमान नियत रहे, आवश्यक ऊष्मा को मात्रा, ऊष्मा की मात्रा को गलन की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। जैसा कि यहाँ पे आपने देखा था कि बर्फ जो ठोस था, ठोस अवस्था से किसमें बदला, द्रव अवस्था में। तो यहाँ पे जो ऊष्मा, गुप्त ऊष्मा की बात होगी उसको हम क्या कह सकते हैं, गलन की गुप्त ऊष्मा, है ना। ये गलन, क्वथन ये क्या है, इसका मैं जस्ट इसके बाद एक और वीडियो बनाएंगे जिसके अंदर ये सभी शब्दों के बारे में बात करेंगे कि ठोस से द्रव, द्रव से गैस, गैस से वापस ठोस, द्रव से वापस ठोस, गैस, ये जितना भी चेंजेस होता है आपस में और इनके जितने भी शब्द बनते हैं, इनका रिलेशन होता है, उसके ऊपर एक बनाएंगे ताकि ये सारे शब्द आपके क्लियर रहे, है ना। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं गलन की गुप्त ऊष्मा, तो वही बात कि ठोस से द्रव में बदले, तापमान आपका नियत रहेगा, लेकिन जो आवश्यक ऊष्मा होगी वो ऊष्मा क्या कहलाएगी आपकी, गलन की गुप्त ऊष्मा। तो बर्फ के लिए अगर आपको मान पूछे उसका तो आपको याद होना चाहिए बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा 80 कैलोरी प्रति ग्राम होती है। वैसे ही क्वथन की गुप्त ऊष्मा, तो इसी में भी वही बात होगी, लेकिन क्या होगा, द्रव से गैस, है ना। तो किसी इकाई द्रव्यमान के द्रव पदार्थ को द्रव अवस्था से वाष्प अवस्था में परिवर्तित करने के लिए, जबकि तापमान क्या रहेगा भाई साहब आपका नियत, है ना, क्योंकि यहाँ पे आप देखता, देखा था कि 100 डिग्री सेल्सियस पर ही पानी था और 100 डिग्री सेल्सियस पर ही वो भाप भी बन गया। इसका मतलब टेम्परेचर तो क्या था भाई साहब आपका नियत, है ना, कांस्टेंट रहा, लेकिन ऊष्मा की आवश्यकता हुई है। तो जब ताप नियत रहे और ऊष्मा की मात्रा, आवश्यक जो ऊष्मा की मात्रा है उसको हम क्या कहेंगे, क्वथन की गुप्त ऊष्मा। तो जल के लिए वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा का मान होता है 536 कैलोरी प्रति ग्राम। तो ये कुछ अच्छी सी वैल्यूज़ हैं, बेसिक वैल्यूज़, जहाँ क्वेश्चन करोगे तो आपको बहुत काम आएगी, तो ये थोड़ी बहुत आप ध्यान रखें क्या होता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया हो तो रिवर्स मार के फिर देख लो, इजीली समझ में आ जाएगा। इसके बाद अपन ये सब जितने भी शब्द हैं, गलन, क्वथन और जो भी इससे रिलेटेड और भी हैं, उनको एक बार लाइन से देख लेंगे ताकि ये आपका बेसिक इसमें क्लियर हो जाएगा। फिर इसके ऊपर जितने भी बेस्ट क्वेश्चन और न्यूमेरिकल बनते हैं वो ओपन करेंगे। ओके, बस तब तक पढ़ते रहो, मस्त रहो, खुश रहो, धन्यवाद।